आज हम लोग Jharkhand k mela के बारे में पढ़ेंगे और ये हमारा दूसरा क्लास है। तो अगर आप लोग इसका क्लास, पहला क्लास नहीं देखे हैं तो मैं कम, आ, लिंक कम, कमेंट में पिन कर दूंगा, आप देख सकते हो, ठीक है। तो आज के क्लास का पहला मेला, सॉरी, आज के क्लास का पह, हाँ, तो पहला मेला क्या है हमारा? तो कुंडा मेला, ठीक है, कुंडा मेला, ठीक है। कुंडा मेला कहाँ लगता है? तो प्रतापपुर में लगता है। प्रतापपुर कहाँ है? चतरा में है, ठीक है। और ये कब आयोजित होता है? तो फागुन में होता है, ठीक है। आ, ये मेला आ, आ, किस लिए, मतलब इस ये फेमस किस लिए है? तो ये एक तरह का पशु मेला है, ठीक है। तो ये पहला मेला था आज का हमारा। दूसरा मेला क्या हो जाएगा? राम रेखा धाम, राम रेखा धाम मेला, ठीक है। तो राम रेखा धाम मेला कहाँ लगता है? तो सिमडेगा में लगता है, है ना। ये, ये मेला कब लगता है? तो कार्तिक पूर्णिमा के दिन लगता है, ठीक है। ये तीन दिन तक आयोजित किया जाता है, ये तीन दिन तक ये मेला लगता है, ठीक है। ये Jharkhand के अतिरिक्त और किस किस जगह पे मेला लगता है? तो उड़ीसा में लगता है, छत्तीसगढ़ में लगता है, और कहाँ लगता है? मध्य प्रदेश में भी ये मेला, सॉरी ये मध्य, मध्य, हाँ मध्य, मध्य प्रदेश में भी के भी श्रद्धालु इस मेले में राम रेखा, रेखा धाम मेला में आते हैं, ठीक है। राम रेखा धाम मेला में यहाँ के भी श्रद्धालु आते हैं, ठीक है। इ, आ, इ, इस मेले का, इस यहाँ की मान्यता है कि जब राम जी आ, सीता को खोजने के लिए जा रहे थे तो यहाँ पे भी, यहाँ के पर्वत पे भी, रामरेखा पहाड़ पे भी आ, रुके थे आके, ठीक है। नेक्स्ट मेला, आज का तीसरा मेला। तो तीसरा मेला में क्या होगा? सरवणी मेला, है ना। तो ये कहाँ लगता है? ये तो काफ़ी फेमस मेला है, तो सबको ही पता होगा ये कहाँ लगता है। बैद्यनाथ धाम, बैद्यनाथ धाम, और कहाँ बोल सकते हो? देवघर में लगता है, ठीक है।
ये कब लगता है? तो ये तो सावन में लगता है, है ना, ये सावन में लगता है। यहाँ पे आ, यहाँ पे क्या है तो आ, शिव जी की आ, क्या कहते हैं वो बारह जो उनके ज्योतिर्लिंग है, बारह बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक ज्योतिर ज्योतिर्लिंग यहाँ पे है, ठीक है। बारह ज्योतिर्लिंग जो शिव जी की है उसकी एक ज्योतिर्लिंग बैद्यनाथ धाम में है। उस ज्योतिर्लिंग का क्या नाम है? तो मनोकामना जो ज्योतिर्लिंग, मनोकामना, है ना। आ, ये ये मेला एक महीने के लिए लगता है और ये विश्व का सबसे बड़ा, सबसे लंबा चलने वाला मेला है, ठीक है। अब नेक्स्ट मेला, नेक्स्ट मेला कौन है? बुढ़ई मेला, है ना। तो बुढ़ई मेला भी कहाँ लगता है? तो देवघर में ही लगता है ये भी मेला, ठीक है। ये कब लगता है? तो ये अगहन के महीने में लगता है, अगहन के अगहन माह में लगता है, ठीक है। और इसमें वैसा कुछ है नहीं, ठीक है। नेक्स्ट मेला ये हिजला मेला, हिजला मेला, ये मेला इम्पोर्टेंट है, ठीक है, ये मेला इम्पोर्टेंट है। तो ये कहाँ लगता है हिजला मेला? तो दुमका में लगता है, ठीक है। ये कब लगता है? तो वसंत ऋतु में लगता है, वसंत ऋतु में लगता है, ठीक है। और क्या बोल सकते हो, फेब फरवरी और मार्च में लगता है, ठीक है। ये ये मेला किस नदी के किनारे लगता है? तो मयूराक्षी नदी के किनारे लगता है। ये मेला प्रारंभ कब हुआ था? तो 1890 में प्रारंभ हुआ था। किसने प्रारंभ किया था? तो संथाल परगना के, संथाल परगना का जो वहाँ के उस टाइम के उपायुक्त थे, उपा, वही ये इस मेले को स्टार्ट किए थे। उपायुक्त कौन था उस टाइम? कस्ट्रिय कैस्ट्रियस था, ठीक है। आ, आ, और इसका ये जो हिजला नाम रखा है, हिजला क्यों नाम पड़ा है इसका? तो यहाँ पे आ, एक पहाड़ है, ठीक है, वहाँ पे एक प, पहाड़ है और पहाड़ में हिजलो पाइट नामक एक नामक खजीन खनिज पाया जाता है। हिजलोपाइट नामक हिजलोपाइट नामक एक खनिज पाया जाता है, जिसके नाम से इस मेला का नाम हिजला मेला पड़ा है, ठीक है।
और देख लेते हैं और कुछ मेला और और क्या क्या है। और नेक्स्ट मेला हम लोग का है बिंदु धाम मेला। बिंदु धाम मेला कहाँ लगता है? ये ये लगता है साहेबगंज में, ठीक है, साहेबगंज में ये मेला लगता है, ठीक है। ये एक क्या है, एक यह एक शक्तिपीठ है, यह एक क्या है, शक्तिपीठ है। ये कब लगता है? तो चैत माह में लगता है, ठीक है। और कब से कब तक ये मेला लगता है? तो रामनवमी से, रामनवमी से एक सप्ताह के तक चलता है ये मेला, ठीक है। यहाँ पे आ, किसकी शक्तिपीठ है और यहाँ पे किसकी पूजा की जाती है? तो माँ विंध्यवासिनी का, ठीक है, माँ विंध्यवासिनी का पूजा किया जाता है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ तक कोई दिक्कत? तो अब और कुछ इंपॉर्टेंट मेले के बारे में देख लेते हैं। वो उस मेला में क्या होता है ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस वो कहाँ लगता है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वो देख लेते हैं, ठीक है। तो पहला मेला हमारा हो जाएगा गांधी मेला। गांधी मेला कहाँ लगता है? तो सिमडेगा में लगता है, ठीक है। उसके बाद हो जाएगा तुर्की मेला। तुर्की मेला कहाँ लगता है? तो ये चाईबासा में लगता है, ठीक है। और फिर उर्स मेला, उर्स मेला कहाँ लगता है? तो गुमला में लगता है, ठीक है। और ये जतराही मेला, जतराही मेला कहाँ लगता है? तो ये चतरा में लगता है, ठीक है। तो हमारा मेला यहीं पे ख़त्म होता है। आ, तो और आ, इसके आगे हम लोग क्या करेंगे, तो इसका एमसीक्यू कर लेंगे, जिससे आप लोग को पता चल जाए कि आपको कितना याद हुआ है, ठीक है, और किस टाइप का क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। आ, तो ठीक है, आज के लिए इतना ही।